नमस्कार दोस्तों, THK चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं पंजाब नेशनल बैंक से कैश विड्रॉल की स्लिप कैसे भरी जाती है। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो ये आप देख रहे हो मेरे पास पंजाब नेशनल बैंक की withdrawal slip है। चलो इसे मैं बताता हूँ कैसे भरी जाती है। सबसे पहले हम इसमें ब्रांच नेम डालेंगे यहाँ पे, तो मैं ब्रांच डाल देता हूँ। आपकी जो भी ब्रांच हो वो आप डाल देंगे। मैं यहाँ पे अलीगढ़ डाल रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे हमें दिनांक डेट डालनी है। आज की, जिस दिन आप विड्रॉल कर रहे हो वो डेट डाल देंगे। मैं आज की डेट डाल देता हूँ 9 फरवरी 2022। अब इसके बाद दोस्तों हम इसमें भरेंगे हमें कितनी अमाउंट विड्रॉल करनी है, कितना पैसा हमें विड्रॉल करना चाहते हैं वो अमाउंट यहाँ पे भर देंगे। यहाँ पे मैं दस हज़ार रुपये निकालना चाहता हूँ। अब मैंने ये अमाउंट लिख दी। अब यहाँ पे मुझे सेम अमाउंट शब्दों में लिखनी है, तो यहाँ पे मैं दस हजार रुपये मात्र यहाँ पे हमने भर दिया। अब इसके बाद दोस्तों हमें अपना सोलह अंक का खाता संख्या लिखनी है। जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे डाल देंगे। चलो हम इसे भर देते हैं। ये अकाउंट नंबर भर दिया। अब इसके बाद दोस्तों हमें डालना है खाता धारक के हस्ताक्षर। यहाँ पे हमें आपके खाता में, खाते में जो भी आपके सिग्नेचर हो वो यहाँ पे कर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों हमें डालना है नाम, अकाउंट होल्डर नेम। जो भी आपका खाते में नाम है वो यहाँ पे डाल देंगे। ये करने के बाद दोस्तों अगला आता है, ये जो सेकंड पार्ट है इसका कार्यालय के प्रयोग हेतु है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ये बैंक वाले सारी फॉर्मेलिटी पूरी करेंगे। अब इसके बाद दोस्तों आ जाते हैं इसके पीछे के भाग में। अब इसमें क्या है, रकम का ब्यौरा। जैसे कि आपको पता है आप दस हजार रुपये विड्रॉल करना चाह रहे हो, तो इसमें आप नोटों की ब्यौरा दे सकते हो कि मुझे कैसे नोट दिए जाएं। चलो मैं दो हजार के नोट इसमें लिख देता हूं। तो मुझे दस हजार रुपये विड्रॉल करने हैं, तो मुझे पांच नोट में भर के दे दूंगा, तो दस हजार रुपये। इसमें क्या होता है, कभी-कभी बैंक वाले के पास होते हैं तो वो दे देते हैं, वरना अपनी मर्जी से भी देते हैं। तो यहाँ पे टोटल लिख देंगे हम दस हजार। अब दोस्तों यहाँ पे हमें दो साइन करने पड़ेंगे, क्योंकि बैंक वाले हमेशा साइन वेरीफाई करने के लिए दो साइन स्लिप के पीछे कराते हैं।
ये मैंने दोस्तों साइन कर दिए। अब ये मेरी स्लिप पूरी भर के तैयार हो चुकी है। अब इस स्लिप को आप अपनी पासबुक के साथ कैशियर को दे दें। कैशियर आपके साइन वेरीफाई करेगा, अकाउंट वेरीफाई करेगा और आपको दस हज़ार रुपये निकाल के दे देगा और आपकी पासबुक में भी एंट्री कर देगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी और मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद।